Hello everyone, you are welcome to best notes tutorial. और आज हम बात करने वाले हैं वैदिक काल की, वैदिक संस्कृति के बारे में। हम पूरे जो शब्द हैं उनको मैंने आप लोगों को पहले बता दिया है कि अगर आपको कम टाइम में तैयारी करनी है तो आप दो तरह से तैयारी कीजिए। एक है आपकी स्पीड रीडिंग, और स्पीड रीडिंग को इग्नोर मत कीजिए। जैसे सपोज कीजिए कि आप लोगों को यहाँ पर जितनी चीज़ें दिखाई दे रही होंगी वो अपने लाइफ में शायद कई बार तो ऐसा होता है कि हमने पहली बार सुना होता है, लेकिन कहीं ना कहीं हमें तैयारी अच्छी करनी है तो हमें वो चीज़ें नॉलेज तो होना ही चाहिए उन चीज़ों का। तो हम क्या करेंगे कि स्पीड रीडिंग से इसे 50 टाइम्स बहुत तेज़ी से स्पीड रीडिंग करेंगे। जैसे आप इन्हें करेंगे वेत्रई, कुबा, कृमु, गो, गोमती, सुबालु, स्रोत एंड प्रार्था प्रार्थनाएं, स्रोत एंड कर्मकांड, संगीत, तंत्र मंत्र, अंतरंजी खेड़ा, सिंधु और झेलम नदी के बीच में, दर्शन पर आधारित पुस्तक, वर्ण शब्द का सर्वप्रथम संस्कार, जय संहिता। ठीक है, आंसर आप उसके साथ ना पढ़े, बस आपको बस इसी तरह से पढ़ते रहना है। यहाँ भी आपको यही करना है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अफगानिस्तान में नदियाँ, इस तरह से। तो क्या होगा कि जो ये वोकेबलरी है आपके माइंड में फिट बैठ जाएगी, उसके बाद आपको इन्हें याद करने में दिक्कत नहीं होगी। तो चलिए अब शुरू करते हैं आज का, आज की जितनी चीज़ें हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो शुरू करते हैं पहला वाला। तो वेद त्रयी, वेद त्रयी मीन्स तीन वेदों का जो ग्रुप है उसे, उसमें कौन कौन से आते हैं? उसमें आते हैं आपके ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद। ध्यान दीजिए, ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद, अथर्ववेद इसमें नहीं आता। वेद त्रयी अगर पूछा जाता है तो। अब कुछ नदियां हैं जो कुभा, कृमु, गोमल, आ, गोमती, गोमल हैं, ये अफगानिस्तान में हैं। तो जब हम इंडिया का मैप बनाएंगे इस तरह से ऊपर, तो यहाँ से आपका क्या होता है, ऊपर अफगानिस्तान है। तो आप यहाँ अफगानिस्तान में एक बार मतलब पिक्चराइजेशन करेंगे कि अच्छा ये कहाँ पर है, यहाँ पर है, सिर्फ पढ़ेंगे नहीं, पिक्चराइजेशन कीजिए। उससे क्या होगा कि आप लोगों को ये याद रहेंगी। उसके बाद है सुबालू या स्वात नदी, ठीक है, यहाँ पे ओके, ये सारी एक साथ हैं आपकी। कुभा, कृमु, गोमती, गोमल, गोमती को गोमल भी कहा जाता था, और सुबालू स्वात। अब क्या है कि कुछ जो हमारे वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, इनकी क्वालिटी है, मीन्स इनमें कुछ पर्टिकुलर टाइप के क्या हैं, अलग-अलग टाइप के विशेष टाइप की कुछ चीज़ें हैं या विशेष टाइप के का, काम आ, इनके द्वारा किए जाते हैं। तो पहला जो है, अगर हम देखें कि ऋग्वेद में क्या है, तो ऋग्वेद में आपकी है प्रार्थनाएं और स्रोत। दूसरा यजुर्वेद जो है वो कर्मकांड से संबंधित है। कर्मकांड का मतलब होता है जो हम ये पूजा पाठ करते हैं उसमें जितनी चीज़ें होती हैं वो कर्मकांड में आती हैं।
उसके बाद है सामवेद। सामवेद जो है उसमें हम संगीत से रिलेटेड होता है, तो आप स और स से याद रख सकते हैं कि सामवेद किससे, अगर आप पूछा जाता है कि संगीत से कौन सा है रिलेटेड, तो आपको याद रखना है कि संगीत से सामवेद ही रिलेटेड है। तो स और स से, क्योंकि और का किसी से मैच ये नहीं होता। उसके बाद है आपका तंत्र मंत्र, ठीक है, तो वो है आपका अथर्ववेद से। इसी तरह से अभी चार और क्वालिटीज आएंगे, उसे हम बाद में देखेंगे। यहाँ पे आपका अगला जो वर्ड है वो है आपका अंतरंजी खेड़ा। यहाँ पर मैं भूल गया हूँ, यहाँ पे अंत अंतरंजी खेड़ा के सामने मैंने कुछ लिखा नहीं है, वैसे आप लोग लिख सकते हैं। यहाँ पे लौह की प्राप्ति में हुई थी, मीन्स लोहे की प्राप्ति यहाँ पर हुई थी। तो आप लोगों को मैंने कहा था कि सी बी आई, ठीक है, कॉपर, ब्रॉन्ज और आयरन उसके बाद मिला था। तो जो आयरन मिला था वो आर्य सभ्यता का हिस्सा था। तो चलिए यहाँ पे अंतरंजी खेड़ा से हमें कैसे याद रहेगा, तो जब भी आप अंतरंजी खेड़ा बोलेंगे तो आप उसे अंतरंजी खेड़ा की जगह अंतजंगी खेड़ा बोलिए, ठीक है, आप बोलेंगे अंत जंगी खेड़ा। तो जब जब भी आप उसे अंत जंगी खेड़ा इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि लो, लोहे पे जंग लगता है, तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं। तो देखिए आप ऊपर से सीरीज याद करते हुए चल रहे हैं, तो अगर इसमें से आपको 50% भी अभी याद हो गया तो आप 50% आप खुद से प्रैक्टिस करके अपने तरीके से याद कर सकते हैं। तो अंतजंगी खेड़ा से आप लोगों को समझ में आ गया होगा इजीली, संगीत का आपको बहुत अच्छे से याद हो गया होगा ये चीज़ें, ठीक है। आगे चलते हैं, जो हमारे कुछ क्या हैं उपनिषद हैं, तो उपनिषद क्या हैं वो दर्शन पर आधारित है। ध्यान दीजिए उपनिषद किस पे है, दर्शन पर आधारित पुस्तक है। और जो तक्षशिला था, तक्षशिला क्या है वो सिंधु और झेलम के बीच में है। अब मैंने आप लोगों को एक फार्मूला बताया था यहाँ पे सांझ को चरस वाला, ठीक है, इस तरह से मैंने आ, बताया था आप लोगों को सांझ पे चरस। तो ये हो गया आपका कौन सा, सिंधु हो गया, ये हो गया आपका झेलम। तो ऊपर जब पाकिस्तान के सामने आप लोग मैप मैंने आप लोगों को दे रखे हैं, आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो यहाँ कहीं आप लोगों को क्या मिलेगा, इसके बीच में तक्षशिला था, ठीक है, किसके, सिंधु और झेलम के बीच में। तो आपको ये जो डायग्राम है, ये पिक्चर अच्छी तरीके से याद रखनी है, ठीक है। सरयू और सारी नदियां, जो सांझ को चरस मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, बार बार रिपीट नहीं करते इसे। चले आगे चलते हैं। उसके बाद है वर्ण शब्द। जो वर्ण हमारे होते हैं वो शब्द सबसे पहले कहाँ यूज किया गया था, वो यूज किया गया था आपका ऋग्वेद में। ऋग्वेद, वर्ण और ऋग्वेद। उसके बाद हमारे जो संस्कार होते हैं, कितने संस्कार होते हैं हमारे, सोलह संस्कार हमारे जो सनातन संस्कृति है उसमें सोलह संस्कार बताए गए हैं। महाभारत को जय संहिता भी कहा जाता है। महाभारत को क्या, किस नाम से जाना जाता है, जय संहिता। आर्यों के पंचजन, आर्यों के पंचजन कौन कौन से हैं, यदु, द्रुह्यु, पुरु, अनु और तुर्वसु, ये हैं आपके। अब इसके लिए आपका जो फॉर्मूला है, अगर इस तरह से आपको बस याद रखना कि आर्यों के पंचजन कौन कौन से हैं, तो वो आपके इस तरह से आप याद करेंगे, याद तू आई पुरु को, इस तरह से, ठीक है। तो या तो आई पुरु को, यदु, ये आपको पता चल गया, तुर्वसु, और आ से अनु और पु से आपका पुरु हो जाएगा, ठीक है, पुरु से पुरु। तो इस तरह से आप इसे याद कर सकते हैं। आगे चलते हैं, पुरुष सूक्त। पुरुष सूक्त में वर्णित है कि जो चार हमारे वर्ण हैं, राइट, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, तो वो किससे निकला हुआ है? वो है आपका ऋग्वेद से। पुरुष सूक्त से, पुरुष सूक्त जो निकला हुआ है उसमें क्या है आपका ऋग्वेद से निकला हुआ है। औषधियों से संबंधित जो औषधि अगर आप देखेंगे तो अथर्ववेद है। तो अब आप यहाँ पर थोड़ा सा हिसाब लगाइए कि आ से ही हमारा क्या है, औषधि है, और आ से ही क्या है, अथर्ववेद है। जैसे मैंने आपको बताया था संगीत किससे रिलेटेड है, आपका सामवेद से। तो अगर आपने चार वेद अगर बहुत अच्छे से रटे नहीं है कि जैसे आपको सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद, इस तरह से ऋग्वेद, तो ये आपके मुंह पर बहुत अच्छे से होने चाहिए, फिंगर टिप्स पे याद होने चाहिए। अगर नहीं याद हैं तो मैंने कहा आपको कि सिर्फ बार बार इन चीज़ों को पढ़ेंगे तो अपने आप वो याद हो जाएंगी। उसके बाद आता है ईश्वर महिमा। अगर ईश्वर महिमा शब्द आता है तो आपका आएगा ऋग्वेद में। बलिदान विधि जो है, बलिदान या कर्मकांड जो है वो आपके हैं यजुर्वेद में। आपको ये क्या करना है, बलिदान जो है यहाँ से काट के हम यहाँ पे लिख देते हैं यजुर्वेद। तो यजुर्वेद में हैं ये आपके बलिदान और कर्मकांड दोनों के दोनों। वैदिक साहित्य का जो आ, क्रम है वो क्या है? वैदिक साहित्य का क्रम का मतलब यह है कि सबसे पहले कौन सी चीज़ लिखी गई और फिर उसके बाद कौन सी चीज़ लिखी गई। तो वैदिक साहित्य में सबसे पहले वैदिक संहिताएं लिखी गई थी, फिर उसके बाद जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं वो लिखे गए थे, और फिर आरण्यक चीज़ें, आरण्यक लिखे गए थे। आरण्यक का मतलब होता है जो जंगल में लिखी गई किताबें थी। ये मैंने आपको फर्स्ट डे जो वीडियो शेयर की थी उसमें मैंने आप लोगों को एक सीरीज़ भी दी थी, उसमें आप लोगों को मैंने ब्राह्मण जो और आरण्यक जो ग्रंथ हैं उसके शॉर्टकट्स भी दिए थे। तो आपको वो वीडियो जो है वो दो चार दिन में आपको एक बार ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि उससे आप लोगों को सारी चीज़ें याद हो जाएंगे। तो शॉर्टकट तरीका, जैसे कि आपको वेद अगर याद नहीं है तो आप लोग इस तरह से याद कर सकते हैं, शॉर्टकट लिख सकते हैं सारी आयु, सारी आयु, ठीक है, सारी आयु, तो यू से आपका नीचे आ जाएगा ये यू, तो यजुर्वेद हो गया आपका, ठीक है। तो सामवेद, री से ऋग्वेद, आ से अथर्ववेद और यू से आपका हो गया यजुर्वेद। अब आ, उसके बाद आपको अगर उपवेद की बात की जाए, यहाँ पे उपवेद अगर मैं लिखता हूँ तो आपका क्या हो जाएगा, जो सामवेद का उपवेद है वो है आपका गंधर्व वेद, गंधर्व वेद। और जो ऋग्वेद का उपवेद है वो है आपका धनुर्वेद। <clears throat> अथर्ववेद का उपवेद है आपका स्थापत्य वेद, स्थापत्य वेद। और फिर उसके बाद जो यू से यजुर्वेद है वो है आपका आयुर्वेद। यजुर्वेद का क्या है? आयुर्वेद, अभी हमने देखा था ऊपर आयुर्वेद। तो अब इसको अगर हम याद करेंगे तो किस तरह से याद करेंगे? आ, ये तो हो गया आपका सारी आयु, सारी आयु मतलब सारी एज में, और ये हो जाएगा गधासी आप, ग धा सी आप, सारी आयु गधासी आप। तो गंधर्ववेद, धनुर्वेद, स्थापत्यवेद और आयुर्वेद, इस तरह से हो जाएगा। और इसके बाद अगला वाला देखते हैं, अगला चलते हैं। ये बीच बीच में जो चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई थी, बताई हैं, ये आप इसी तरह से क्या कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। धर्म और ऋत, तो दो चीज़ें, दो शब्द थे, बहुत ही अच्छे हैं, अच्छा नॉलेज भी है ये कि दो शब्द जो वैदिक काल में थे वो यूज किए जाते थे, धर्म और दूसरी चीज़ थी ऋत। तो जैसे आज का जो वर्ड है धर्म, वो बिल्कुल अलग था उस टाइम से। तो धर्म का मतलब होता था व्यक्ति के दायित्व व कर्तव्य, जो व्यक्ति के दायित्व और कर्तव्य होंगे उसका नाम है धर्म। और दूसरा वर्ड था आपका मीन्स जो ड्यूटी, आपको आपकी ड्यूटीज़ हैं, आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, वो था आपका धर्म। और दूसरी चीज़ है आपका रित। तो रित थे आपके नैतिक विधान कि किस तरह से हमें आचरण करना चाहिए, उसके बारे में था रित। ठीक है, तो धर्म और रित दो वर्ड हैं। पुरोहित, जो देवताओं के पुरोहित माने जाते हैं वो बृहस्पति को माना जाता है। आप लोगों ने बहुत बार टीवी में देखा होगा कि देवताओं के गुरु बृहस्पति होते हैं और जो राक्षसों के होते हैं वो शुक्राचार्य होते हैं। तो आप लोगों को ये याद रहे, याद हो जाएगा आपने अगर काफ़ी जो धार्मिक सीरियल चलते हैं उनमें दिखाया जाता है ये। सर्वाधिक वर्णित नदी, ध्यान दीजिए, सबसे ज़्यादा जो वर्ण वर्णित नदी थी, मीन्स सबसे ज़्यादा जिसका जिसके बारे में बताया गया है वैदिक काल में, वो सिंधु नदी है। ठीक है, तो हम ये सोचते हैं कि गंगा नदी होगी, लेकिन क्या है, सिंधु नदी है वैदिक काल की। और जो आर्य शब्द है, आर्य शब्द का जो मतलब है वो है आपका एक उत्तम व्यक्ति। एक जो एक शिलालेख मिला है बोगजगोई में, इसे कई जगह बोगज गोई, बोगज कोई लिखा जाता है। तो आपको ये याद रखना है कि ये बस चौदहवीं शताब्दी में वैदिक कालीन देवी देवताओं के बारे में इसमें क्या है, चीज़ों के बारे में वर्णन है। तो इसलिए हमें बोगज कोई से क्या चीज़ मिली हुई है, ये आपका चौदहवीं शताब्दी का है, वैदिक कालीन देवी देवताओं के बारे में है।
अब कुछ क्वेश्चंस आते हैं कि जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं या और चीज़ें हैं उनसे कौन-कौन सी चीज़ें निकली थी। तो जो मैंने अभी आपको बताया कि पुरुष मेघ, पुरुष मेघ किसका हिस्सा है? शतपथ ब्राह्मण का। और पुरुष मेघ, अच्छा ओके मैं इसको लिख चुका हूँ। दोनों तरफ प्रैक्टिस करने के लिए मैंने ये लिखा है कि जैसे शतपथ ब्राह्मण आपको याद आ जाए तो आपको ऑप्शन में पुरुष मेघ आएगा, और पुरुष मेघ अगर आपका क्वेश्चन में है तो शतपथ ब्राह्मण आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, तो चलिए आगे चलते हैं। ऋग्वेद से कौन सा निकला हुआ है? तो ऋग्वेद से ही सामवेद निकला है। ठीक है, ऋग्वेद का ही आ, कुछ अंश लेके क्या है सामवेद बनाया गया है। आदिदेश का जो सिद्धांत दिया था या आदिदेश कहा था वो किसने कहा था? वो कहा था बाल गंगाधर तिलक ने। अस्कनी जो है वो चिनाब नदी को का पुराना नाम है। अभी इन इनके मैं आप लोगों को थोड़े से शॉर्टकट बताने की कोशिश करूंगा कि इनको याद कैसे करना है। जब भी आपको अस्कनी याद आएगा, ठीक है, तो आपको क्या करना है, जो फर्स्ट वर्ड है ये इसमें आपको ऐड कर देना है, और हमेशा जब भी इस अस्कनी आएगा तो आपको उसको चिस्कनी ही बोलना है। अस्कनी की जगह आपको उसे क्या करना है, चिस्कनी बोलना है। बार बार आप इसे चिस्कनी बोलिए। आप लोग जब भी अस्कनी आएगा तो चिस्कनी बोलना है, तो आपको याद रहेगा कि अच्छा ठीक है अस्कनी चिनाब का नाम है। चतुष्टय प्रथा, जो चतुष्टय प्रथा है वो क्या थी? चतुष्टय प्रथा आप लोगों ने पहले भी सुना होगा कि ब्रह्मचर्य, गृहस्थाश्रम, वानप्रस्थ और संन्यास आश्रम। ठीक है, कि आ, बहुत अच्छा सिस्टम था कि 25 साल तक आप लोगों को क्या करना है, ब्रह्मचर्य का पालन करना है, शिक्षा ग्रहण करनी है। फिर 25 साल आपका गृहस्थ आश्रम होता था, जो मतलब घर गृहस्थी आपको बसानी है। फिर वानप्रस्थ आश्रम होता था, 25 साल तक आपको आ, वन में रहना पड़ता था, आ, कहीं आश्रम बना के, और फिर उसके बाद आप संन्यास ले लेते थे सारी चीज़ों से। ठीक है, तो ये आपका मोक्ष प्राप्ति का साधन होता था। तो इस तरह से आप लोगों का जो उस टाइम 100 साल की जो आयु थी उसे इस तरह से डिसाइड किया हुआ था और उसे चतुष्टय प्रथा कहा जाता था। ब्रह्मवादिनी कुछ ऐसी विद्वान स्त्रियां थी वैदिक काल में कि जिन्होंने काफ़ी सारे वे, वेदों में, इवन वेदों में भी उन्होंने क्या किए हैं, संहिताएं लिखी हैं, उसके श्लोक लिखे हुए हैं। तो वो कौन कौन सी थी? वो थी आपकी लोपामुद्रा, घोषा, विश्वतारा और अपाला। तो इनमें से ये पूछा जा सकता है क्वेश्चन में कि अपाला कौन थी, लोपामुद्रा कौन थी, घोषा कौन थी या विश्वतारा कौन थी। बोगज कोई जो है, बोगज कोई का जो मैंने आपको बताया था कि पीछे चौदहवीं शताब्दी का है ये, बीसी का, बिफोर क्राइस्ट, ईसा पूर्व। देवताओं के बारे में इसमें हमें इंफॉर्मेशन मिलती है, वैदिक देवताओं के बारे में। तो ये ईरान से भारत आए आर्य, मतलब कि जो आर्य कहाँ से आए थे, ईरान से आए थे, ये बात हमें कहाँ से पता चलती है, ये बोगज कोई का जो शिलालेख है। शुल्व सूत्र, शुल्व सूत्र किस चीज़ के बारे में है? शुल्व सूत्र क्या होता था कि उसमें यज्ञ वेदियों का मापन किया जाता था। शुल्व सूत्र एक पुस्तक है, जैसे कि जो आ, पहले क्या बनाए जाते थे आपके जो भी वेदियाँ बनती थी, यज्ञ की वेदियाँ, ठीक है, तो यज्ञ करने के लिए जो वेदियाँ बनाई जाती थी वो किसके, किससे उनका मापन किया जाता था कि कितना होना चाहिए, कितना उसकी चौड़ाई होनी चाहिए, कितनी लंबाई होनी चाहिए। तो ये आपका किससे पता चलता है? शुल्ब सूत्र से। अब एक है आपका दशराज्ञ युद्ध, दस राजाओं का युद्ध हुआ था, वो आपके ऋग्वेद के सातवें मंडल में इसके बारे में बताया गया है। ये पूछा जाता है कि दशराग युद्ध के बारे में, तो वो ऋग्वेद के सातवें मंडल में आ, उसके बारे में जानकारी मिलती है। राजा की उत्पत्ति का सिद्धांत कहाँ से मिला था? मीन्स राजा को एक दैव दैवीय शक्ति का स्रोत भी माना जाता है और इसलिए इसको राजा की उत्पत्ति का सिद्धांत भी कहा जाता है। तो ये है आपका ऐतरेय ब्राह्मण में इसके बारे में लिखा गया है। उसके बाद आता है निष्क या निशा का, ये आपका सिक्का या गले के स्वर्ण आभूषण। तो इसको दो तरह से इसका आप लोगों को क्या होगा कि ऑप्शन दिए जाएंगे, तो अगर दोनों में से एक ऑप्शन है तो आप लोग उसे चूज कर सकते हैं। दशराज्ञ युद्ध जो मैंने अभी आपको बताया था कि दस राजाओं का युद्ध हुआ था, वो आ, कौन सी नदी के किनारे पर हुआ था? तो वो था आपका परुष्णी। तो आपने जो परुष्णी है, जैसे मैंने आप लोगों को एक अभी वर्ड बताया था ऊपर कि आपको याद रखना है चिस्कनी। अब आप क्या बता सकते हैं मुझे कि अभी अभी नीचे टाइप कर सकते हैं कमेंट में कि जो चिस्कनी है वो किसका पुराना नाम है, ठीक है। अब मैं आपको दूसरा बता रहा हूँ कि जैसे आपका रावी है और परुष्णी है, ये मैं आपको स्पेशली बाद में भी बताऊंगा। तो जब भी रावी और परुष्णी की बात आएगी तो आप इसे रापुष्णी बोलेंगे, रापुष्णी। बस आपको इसे प्रैक्टिस करना है। तो ये आपके नाम जो हो जाएंगे ना, थोड़े से ऑड से नाम हो जाएंगे, तो ये आपको इजीली याद हो जाएंगे। मीन्स आपने आ, देखना है कि अच्छा ये तो बहुत ही आ, बुरा फॉर्मूला बन रहा है, लेकिन आप लोगों को ये एग्जैक्टली याद हो जाएंगे। तो रापुष्णी से आपको रावी परुष्णी याद आएगा, कहीं ना कहीं हो जाएगा ये आपको याद, ठीक है। तो दशराग युद्ध आ, ये आपका रापुष्णी या परुष्णी नदी के या रावी नदी के किनारे पर हुआ था। उसके बाद है आपका सोम को समर्पित मंडल, तो जो नौवां मंडल है आपका वो सोम को समर्पित है। उसके बाद आता है आपका सरस्वती के अन्य नाम, जो मा मतितमा, मातेतमा सॉरी मातेतमा, देवीतमा और नदीतमा, ये तीन नाम किसके हैं? सरस्वती नदी के हैं, मातेतमा, देवीतमा और नदीतमा। उसके बाद वैदिक कालीन यु, युगीन सभाएं होती थी और वो तीन थी आपकी, सभा, समिति और विदत। सभा, समिति और विदत, ये किसका हिस्सा थी? वैदिक युगीन सभा की। उसके बाद आता है सबसे प्राचीन जो वेद है वो कौन सा है? सबसे प्राचीन है आपका ऋग्वेद, ठीक है। तो प्राचीन वेद, ऋग्वेद, अगर आपको कई कई बार कंफ्यूजन हो जाता है, इतना सारा पढ़ रहे हैं तो कंफ्यूजन हो जाता है कि सबसे प्राचीन वेद कौन सा है आपका। तो आप लोग अगर देखेंगे जब हम री बनाते हैं इस तरह से तो ये ये आपको लगाना पड़ता है उसमें आ, है ना, इस इस तरफ को आप लिखेंगे इसको। तो आप लोग क्या करेंगे कि जैसे हम प्राचीन लिख रहे हैं तो उसमें भी हम ये यूज करते हैं, तो बाकी चारों में से कोई सा वेद ऐसा नहीं है जिसमें आपको इस तरह से इधर को ये लाइन ऐसे खींचनी पड़ती है। अगर आप हिंदी में लिखेंगे, अगर आप हिंदी में लिख रहे हैं प्राचीन, तो आपको ये यूज करना पड़ेगा। जब आप ऋग्वेद यूज करेंगे तो ये यूज करना पड़ेगा। तो दोनों से आपको याद हो जाएगा सबसे प्राचीन वेद कौन सा है, ऋग्वेद है। और उसके बाद आएगा आपका अथर्ववेद। अथर्ववेद क्या है आपका, ब्रह्मवेद इसको माना जाता है। आर्य संस्कृति का धुर अंग या मगध को माना जाता था। जो आर्य मीन्स धुर का मतलब होता है कि सबसे शक्तिशाली जगह, जो आर्य संस्कृति सबसे ज़्यादा शक्तिशाली जहाँ पर थी वो थी आपकी कहाँ पे, अंग या मगध राज्य में। इनके बारे में अभी हम देखेंगे। सभा या समिति, ये प्रजापति प्रजापति की पुत्रियां इन्हों इनको कहा गया है अथर्ववेद में। तो क्वेश्चन आ सकता है कि प्रजापति की पुत्रियां किसे किस किस को कहा गया है, तो वो है आपकी सभा और समिति। तो गोत्र जो शब्द आया था वो कहाँ से आया है आपका, ऋग्वेद से आया गोत्र, ठीक है। तो गोत्र में भी आप लोग देख सकते हैं ऋग्वेद गोत्र, ठीक है, तो ये आपका यूज़ हो रहा है, ठीक है, और ऋग्वेद में भी ये यूज़ हो रहा है। तो इस तरह से आप गोत्र और जो प्राचीन वेद है इस तरह से आप इन्हें कनेक्शन बना के चलिए, आप लोगों को याद हो जाएंगे। उसके बाद है आपका वैदिक युगीन राज्य राज व्यवस्था। जो वैदिक युगीन जो राज व्यवस्था थी वो आपकी कौन सी थी, आपकी थी राजतंत्र। यव, यव शब्द जो वैदिक काल में यूज किया जाता था वो जौ के लिए किया जाता था। अगर आपने जो धार्मिक कर्मकांड या वहाँ पे यूज़ होता है तो यज्ञ वेदी में, तो वहाँ पे आपको यव ये वर्ड यूज होता है, जौ वर्ड यूज होता है। पूर्व वैदिक लोकप्रिय देवता, तो अगर हम देखें कि जो पूर्व वैदिक काल में जो था वो इंद्र को सबसे ज़्यादा बड़ा देवता माना जाता था। अब यहाँ पे एक कुछ चीज़ें मैंने आप लोगों को लिस्ट बना के दी हैं, ये लिस्ट आप लोगों को बहुत ज़्यादा इनको याद करना है, इनसे चीज़ें आती हैं। अब क्या है कि जैसे यहाँ पे चार वेद हैं आपके, मैंने कहा सारी आयु, तो सारी आयु से आपको चार वेद तो याद हो गए होंगे, सारी सारी आयु चार वेद याद हो गए होंगे आपको, ठीक है। अब इसमें क्या है कि उनको आप इसी तरह से याद कीजिए कि ऋग्वेद जो होता है, ऋग्वेद का जो वाचन करने वाला होता है, बोलने वाला होता है, उसे होता ही कहते हैं। अब देखिए ऋग्वेद का वाचन करने वाला होता है होता, ठीक है, तो ऋग्वेद का तो आपको वैसे ही याद हो जाएगा कि होता होता है, ठीक है। हाँ, यजुर्वेद में आपको अध्वर्यु याद करना है और अधर्यु का देखिए मैंने शॉर्टकट क्या बनाया है, इसको अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे क्योंकि टफ वर्ड्स हैं और बहुत ज़्यादा ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल बाद में लाइफ में यूज करने होंगे, बस हमें तो क्या है एग्जाम के लिए इसे याद करके रखना है, दो तीन महीने चार महीने की बात है। तो यहाँ पे क्या है आपको जब आप यजुर्वेद लिखेंगे, ठीक है, अगर नीचे तो आपका क्या आ रहा है, ये यू आ रहा है और आप लिखेंगे अध्वर्यु, ठीक है, अध्वर्यु आएगा तो उसमें भी आपका क्या आ रहा है यू. तो इस तरह से यजुर्वेद। तो अगर आपको ऑप्शन में ये कुछ आते हैं होता, अधर्यु, उद्गाता, तो आप ऑलरेडी क्या कर लेंगे, इसे यूज कर लेंगे, ठीक है, देख लेंगे कि अच्छा ये हो गया। तो ऋग्वेद का होता आपको याद रख लेना है, ऋग्वेद का होता होता है, ठीक है, ऋग्वेद का होता होता है, इसी तरह से बोलिए। यजुर्वेद का क्या करना है आपको, अधर्यु याद हो जाएगा। अब आ जाते हैं देखिए अथर्ववेद, <clears throat> Atharvaveda, अच्छा ओके, पहले सामवेद है, तो सामवेद का है उद्गाता। तो मैंने कहा था ना सामवेद किससे है, संगीत से रिलेटेड है, तो संगीत को गाता है जो वो सामवेद है, ठीक है। तो गाता वर्ड आ रहा है ना इसमें, तो आप लोग यहाँ से याद कर, करिए इसे कि गाता तो सामवेद, तो आप लोग उद्गाता, ठीक है, तो गाता संगीत से रिलेटेड है, तो आपको ये याद हो जाएगा। जो बच गया आपका उसे हम ब्रह्मा कहते हैं, तो ब्रह्मा जो है वो अथर्ववेद को बोलते हैं, मतलब अथर्ववेद को नहीं कहते, मीन्स जो आदमी एक्चुअली उस टाइम क्या होते थे, कुछ अलग-अलग लोग होते थे, किसी को ऋग्वेद का नॉलेज होता था पूरा, किसी को यजुर्वेद, यजुर्वेद का होगा, किसी को सामवेद का होगा, किसी को अथर्ववेद का होगा। तो अब उनके नाम अलग-अलग हो जाते थे, एक होता होता था, एक अधर्यु होते थे, एक उद्गाता होते थे, एक ब्रह्मा होते थे, ठीक है। तो आप लोगों को इस तरह से याद करना है। अब आ जाइए इधर कि ऑलरेडी इन चीज़ों को मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। देखिए अथर्ववेद में औषधि और तंत्र मंत्र, अब औषधि और तंत्र मंत्र का क्या लेना देना है साथ में, आप लोगों ने देखा होगा कि गांव या देहात में जब सांप काट लेते हैं तो आप लोगों ने देखा होगा कि आ, कुछ लोग वहाँ पे दवाई भी लगाते हैं और साथ ही साथ तंत्र मंत्र भी करते रहते हैं, तो अथर्ववेद से रिलेटेड है। सामवेद संगीत से है और बाकी चीज़ें मैंने बता बता दी आप लोगों को। यजुर्वेद आपका कर्मकांड या बलिदान विधि, और ऋग्वेद जो है वो स्रोत और प्रार्थनाएं उससे रिलेटेड हैं। अब कुछ चीज़ें हैं जो कि दर्शन हमारा जो बहुत बड़ा एक जो भारतीय दर्शन है वो बहुत बड़ा एक हम कह सकते हैं बहुत फेमस चीज़ है पूरे वर्ल्ड में। तो अलग-अलग तरह की दर्शन, जो दर्शन का मतलब होता है फिलॉसफी, तो सांख्य दर्शन, योग दर्शन, न्याय दर्शन, वैशेषिक दर्शन, मीमांसा दर्शन, वेदांत दर्शन, ये इतने दर्शन आप लोगों को याद करने हैं। अब आप लोगों को कैसे याद करने हैं कि कपिल की संख्या, कपिल की संख्या याद रखिए, कपिल की संख्या। और जो सांख्य दर्शन है वो सबसे प्राचीनतम दर्शन भी है, सबसे प्राचीन जो फिलॉसफी है वो कौन सी है आपकी, सांख्य दर्शन है। ऑलराइट, उसके बाद आता है आपका योग दर्शन। तो योग तो आप लोगों को याद आ जाएगा कि पतंजलि, रामदेव बाबा, ठीक है, तो आपको उन्होंने योग सूत्र दिया था, तो पतंजलि आप लोगों को याद रहेगा योग से, क्योंकि बहुत फेमस हो चुके हों। अब आता है न्याय दर्शन। न्याय दर्शन है गौतम ने दिया था, तो आपको इस तरह से याद रखना है कि गौतम का न्याय, गौतम का न्याय, किसका न्याय? गौतम का न्याय। तो गौतम का न्याय, गौतम का न्याय, अगर आप इसी तरह से इसे बार बार बोलेंगे, क्योंकि ये जो पीडीएफ है, मैं आपको जो भी पीडीएफ दे रहा हूँ आपको कम से कम उसे फिफ्टी टाइम रैपिड रीडिंग करनी है, ज़्यादा नहीं सोचना कि क्या याद हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, याद अपने आप होता है, अगर आप रिपीटिशन करेंगे याद हो जाएगा, ठीक है। तो आपको बार बार इन्हें पढ़ना है, अपने आप ही याद हो जाएगा। उसके बाद आता है आपका वैशेषिक दर्शन। अब आ जाएगा वैशेषिक दर्शन, तो थोड़ा सा ये होता है विशेष कणाद, विशेष कण, मैंने कहा था ना विशेष कण, जैसे होता है विशेष कण, तो वैशेषिक से कणाद याद आ जाएगा आप लोगों को। तो विशेष कण या वह उलूक, तो विशेष कण, ठीक है, जैसे साइंस में होता है कि एक विशेष कण है जो कि जिसकी ढूंढ कर रहे हैं ना हम, खोज कर रहे हैं उसकी, तो विशेष कण, तो इससे याद हो जाएगा आपका। मीमांसा दर्शन, तो ये तो आपका जैमिनी से ही है, तो आपको जैमिनी, जैसे आपको है जैमिनी, ठीक है, तो जैमिनी में मी आ रहा है तो आपका मीमांसा, इस तरह से आप इसे याद करना है। मैंने आपको कहा है कि ट्रिक सिर्फ इसलिए है कि आपको एक बार ये याद हो जाए, जब एक बार याद हो जाए तो आपको उसको फिर हंड्रेड टाइम्स आपको रिवीजन करना है, उसका मीन्स रिपीटिशन करना है। और हंड्रेड टाइम्स रिपीटिशन के लिए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता आपको, सिर्फ अगर कोई चीज़ रिपीटिशन करना हो पाँच मिनट में भी सौ बार हो सकती है, अगर आपको ये माइंड में वो चीज़ याद हो चुकी है। ऑलराइट, तो चलिए आगे चलते हैं। उसके बाद है आपका वेदांत दर्शन, ये बादरायण का ही है, तो वेद से आपको बादरायण आप कर सकते हैं, और इस, इसने ब्रह्मसूत्र भी बनाया था जो बादरायण थे। अब है आपकी कुछ नदियां और उनके बारे में आता है कि उनके प्राचीन नाम कौन से हैं। तो जो प्राचीन नाम है आपके वो हैं आपके क्रुमो, कुभा, वितस्ता, अस्कनी, परुष्णी, शतुद्री, विपासा और सदानीरा, दृष्टति, गोमती, सुवास्तु। अब कुछ जो इजी चीज़ें हैं उन्हें हम याद कर लेते हैं, जैसे क्रुमो, क्रुमो से आपको याद हो जाएगा कुर्रम, ठीक है, तो पहला तो हो गया आपको याद कुर्रम। कुभा का क्या है, काबुल, इसे अभी आप रहने दीजिए। वेतस्ता को आप हमेशा बोलेंगे झेतस्ता। देखिए मैंने आप लोगों को कहा था ना दो चार जो नदियां हैं उन्हें इसी तरह से बोलना आपको। चिनाब को क्या बोलना आपको, चिस्कनी। बस आप इन्हें इस एक, एक दो बार पढ़ेंगे आपको खुद ही याद हो जाएंगे, ठीक है। परुष्णी का क्या बताया था मैंने आपको, रापश्नी।
रापशनी, ठीक है। आगे ले आइए उनको जो उनके नाम है, ठीक है। रापशनी हो गया। शतुद्री का क्या है? सतलज है, ये आपको स स से याद हो जाएगा। विपाशा बसु, विपाशा बसु, यहाँ पे आपको विपाशा बसु से याद रखना है, तो विपाशा बसु से अच्छा बहुत से कोई चीज़ होगी आपको ब्यास याद आ जाएगी। लेकिन पहले क्या करना आप लोगों को, इनको बहुत बार पढ़ लीजिए, इनको इनके नाम बहुत बार पढ़ लीजिए, बहुत अच्छे से इनके नाम याद हो जाएंगे आपको, और फिर उसके बाद आप लोगों को पता चलेगा कि हम इसको याद कर सकते हैं। तो जो सदा नीदा नीरा नदी है वो हमेशा गंदी रहती है, तो गंडक उसका नाम है, ध्यान रखना आपको। सदा नीरा जो नदी है वो क्या है? गंदी रहती है, तो आपको गंडक वर्ड याद रहना है। और उसके बाद है आपका दृष्टदती। दृष्टदती घग्गर को बोला जाता है। गोमती का गोमल, ये तो याद हो जाएगा। सुवास्तु का स्वात, ये भी हो जाएगा। सुवास्तु और स्वात ये बन गई है। तो आपको जो याद करना है वो करना है एक तो दृष्टदती, ठीक है, और कुभा कामुल आ, काबुल हो जाएगा। बाकी चीज़ें आप लोगों को इजीली याद हो जाएंगी। तो जो जो तरीके से मैंने बताया है उसी तरीके से इसे याद कीजिए, एक बार उसे दिमाग में बिठाइए और फिर बार बार उसे रिपीटिशन कर दीजिए, ट्वेंटी थर्टी फिफ्टी टाइम उसे रिपीटिशन कर दीजिए, तो अपने आप ही हो जाएगा। मैंने कहा आप लोगों को कि आपको लाइफ टाइम तो ये चीज़ें याद रह जाएँ तो बहुत अच्छी चीज़ है, याद ना भी रहे तो आपका एक बार स्क्रीनिंग क्लियर होता है तो that's it. उसके बाद अपने सब्जेक्ट का हम तैयारी करना शुरू कर देंगे। ब्राह्मण ग्रंथ, ब्राह्मण ग्रंथ कुछ हैं, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि सारी आयु और उसके साथ साथ में आप लोगों को ये भी याद रखने हैं कि जो ऋग्वेद है वो ऐतरेय और कौशितीय, ये इस तरह से पूछा जाएगा कि ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ और कौशितीय ब्राह्मण ग्रंथ जो है वो किस वेद से रिलेटेड हैं, तो आपको ऋग्वेद से रिलेटेड हैं। तैत्तिरीय और शतपथ ब्राह्मण किससे रिलेटेड हैं, तो ये आपके यजुर्वेद से रिलेटेड हैं। जैमिनीय और छांदोग्य किससे रिलेटेड हैं, वो आपके सामवेद से रिलेटेड हैं। गोपथ ब्राह्मण जो है वो आपके अथर्ववेद से रिलेटेड हैं। अब यहाँ पर कुछ टाइप के जो विवाह होते थे उस टाइम पे उनके बारे में देख लेते हैं। ब्रह्म विवाह, ब्रह्म विवाह क्या होता है? समान वर्ग जाति में जो प्रॉपर तरीके से जो विवाह होगा उसे ब्रह्म विवाह कहा जाता था। आर्ष विवाह कहा जाता था उसको कि जब कन्या के मूल के रूप में एक जोड़ी गाय या बैल दे दी जाती थी और फिर कन्या को लेकर जो पति था वो चला जाता था। उसके बाद होता है असुर विवाह। असुर विवाह में यह होता था कि जो कन्या है उसे खरीदा जाता था, उसे क्रय विवाह भी बोला जाता है, क्रय विवाह खरीदना, ठीक है। और गंधर्व विवाह ये आपका प्रेम विवाह होता है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ तक याद हो गई होंगी पूरी।
अब आगे चलते हैं, थोड़ा सा कुछ और वर्ड्स हैं जो आपको याद रखने हैं। पहला है आपका आखेट और पशुपालन। ये आर्य सभ्यता की क्या थी, जीविकोपार्जन की पहली चीज़ थी, मीन्स वो आखेट करते थे और पशुपालन करते थे। ब्राह्मी जो है वो ऋग्वेद की मूल लिपि है। तो ऋग्वेद की जो, जो प्राचीन वेद है, देखिए प्राचीन आप लोगों को याद आ रहा होगा, प्राचीन, तो प्राचीन वेद है उसकी जो लिपि है वो क्या है, ब्राह्मी है। उसमें भी आप लोगों को याद रखना है कि उसमें भी आपका क्या है, देखिए ब्राह्मीण तो ये हो गया आपका ब्राह्मी, प्राचीन तो ये हो गया आपका ये, और ऋग्वेद ये ये हो गया आपका। तो तीनों चीज़ें क्या हैं, चाहे लिपि आ जाए, प्राचीन वेद आ जाए, ऋग्वेद आ जाए, तो तब हमारा क्या होगा, बिल्कुल इसे हमें याद रखना है। अघन्या, अघन्या वर्ड यूज होता है कि जिसे मारा नहीं जा सकता। तो अघन्या वर्ड आज भी आप देखते हो कि जो गाय है हिंदुस्तान में उसको अघन्या माना जाता है आज भी, चाहे ऋग्वेद के से और आज तक के टाइम को ले तो गाय को अघन्या माना जाता है। तो वहाँ तक ये जड़ें हैं, इसलिए ये बात आती है। अवेस्ता और ऋग्वेद, तो जो ऋग्वेद है और जो अवेस्ता है, अवेस्ता जो ग्रंथ है वो ईरान में है, और ईरान और जो अवेस्ता और ऋग्वेद हैं दोनों में कुछ समानताएं मिलती हैं, मीन्स वो एक जैसे हैं, काफ़ी सारी चीज़ें उनमें एक जैसी हैं। अब बात आती है कि आपको याद रखना है 18, जब भी आप 18 वर्ड आपको दिखे या 18 आपको ये डिजिट दिखे तो आपको हमेशा याद रखना कि ये पुराण से संबंधित है, ठीक है। उसके बाद आ जाता है आपका बलि और कर्मकांड की बात करती हैं करते हैं तो ऋग्वैदिक जनता में ये काफ़ी प्रचलन में था। सत्यमेव जयते ये कहाँ से मिला है, ये आपका मिला है मुंडकोपनिषद से, मुंडकोपनिषद से। श्रीमद् भगवद गीता ये आपका संस्कृत में लिखा गया है, मूल रूप में किस में लिखा गया है, संस्कृत लैंग्वेज में लिखा गया है। उसके बाद अगर एक एक वर्ड आएगा आपके पास वासुकी, तो वासुकी क्या था, वासुकी आपका एक नाग थे। जो नाग था वासुकी, उससे क्या किया गया था, समुद्र मंथन किया गया था। जो आ, आपका पर्वत है उस पर उस बांध के उससे क्या किया गया था, समुद्र मंथन किया गया था। एक तरफ देवता थे और एक तरफ आ, जो थे वो राक्षस थे। तो समुद्र मंथन जो किया गया था वो वासुकी नाग की रस्सी वहां पर बनाई गई थी। सर्वाधिक जो ऋग्वैदिक सूत्र हैं वो किसको आ, किसको समर्पित किए गए हैं, तो वो इंद्र को समर्पित किए गए हैं, क्योंकि वो ऋग्वैदिक अगर हम काल बोलें या हम वैदिक काल की बात करें तो वहाँ पे इंद्र जो थे वो सबसे बड़े क्या थे, आ, सबसे जो बड़े देवता माने जाते थे वो इंद्र माने जाते थे। उसके बाद आता है गायत्री मंत्र। गायत्री मंत्र ऋग्वैदिक तीसरे मंडल में है। ऋग्वेद के तीसरे मंडल में आपको क्या कौन सा मिलता है? गायत्री मंत्र। तो आप याद रखिए कि गायत्री, ठीक है, तो गायत्री तीन, त्रि तीन या सीधे सीधे तीन, तो तीसरे मंडल में है। और कहाँ है गायत्री? तो समझ में आ गया होगा आपके कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। ऋग्वेद, तो ऋग्वेद से रिलेटेड है आपके गायत्री मंत्र। तो जब भी आप ऋग्वेद लिखेंगे, ठीक है, जैसे आपने कहा ऋग्वेद, तो ये ऋग्वेद लिखना पड़ेगा आपको, तो इससे आपको पता चल जाएगा कि ब्राह्मी इसकी लिपि थी, प्राचीन में भी ये आता है तो ये प्राचीन से रिलेटेड है। त्रि गायत्री, ठीक है, तो त्रि में भी ये आता है, तो गायत्री मंत्र भी ऋग्वेद से लिया गया और तीसरे पार्ट से लिया गया, तीसरे मंडल से लिया गया है, ठीक है, तो ये आप लोग इसको याद रखिए। अब उसके बाद है लास्ट में मैं अभी वीडियो के फिनिश होने पर आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह से आप लोगों को इसे एक बार और प्रैक्टिस करना है। और दो तीन तरीके मैं बता चुका हूँ। पहली चीज़ है कि आपको रैपिड रीडिंग करनी है हर पीडीएफ की, और उसके बाद आप लोगों को जो शॉर्टकट बताए हैं उनसे करना है। और फिर फाइनली मैं आप लोगों को अभी बताता हूँ इसके बाद 800 से 600 ईसा पूर्व की बात हो रही है, तो ब्राह्मण जो युग माना जाता है उसे 800 से 600 ईसा पूर्व माना जाता है। उत्तरी पांचाल जो राजधानी थी वो अहिच्छत्र की थी, क्योंकि ये कुछ ऐसे क्वेश्चन है जो रिपीटेड क्वेश्चन है, इसलिए मैंने उन चीज़ों को रख दिया है। और लगभग आपका वैदिक काल में इतनी ही, इतना ही नॉलेज है, ऑलराइट। उसके बाद है आपका उपाध्याय। उपाध्याय किसको कहा जाता था? उपाध्याय बोला जाता था वेद वेदांग को पढ़ने वाले आदमी को, कि जो वेद वेदांग पढ़ाने वाला, सॉरी, जो पढ़ाते थे उस टाइम में जो टीचर थे वो थे आपके उपाध्याय। पुरंदर इंद्र को कहा जाता है। शुल्ब सूत्र मैंने आप लोगों को बताया अभी कि ज्यामिति से रिलेटेड है, जैसे कि अगर आप, हम ये बनाते हैं आपका जो वैदिक का कर्मकांड करने के लिए बनाए जाते हैं यज्ञ, तो उसके लिए ज्यामिति का यूज़ होता है, ज्योमेट्री, ठीक है। तो शुल्ब सूत्र ज्योमेट्री जो है, तो आप जान सकते हैं कि भारत में जो ज्योमेट्री है वो कब से यूज़ हो रही है, ठीक है। अस्तोमा सदगमया ये वो जो यूज़ हुआ है वो बृहदारण्यक उपनिषद से शुरू हुआ है। चरक संहिता चिकित्सा से संबंधित है, चरक संहिता चिकित्सा, चरक संहिता चिकित्सा, ये आप लोगों को याद हो जानी चाहिए। तो जो ये चार पेज हैं आप लोगों को अब याद कैसे करने हैं या इनको प्रैक्टिस कैसे करना है, आप लोगों को इसे बिल्कुल जूम कर देना है, ठीक है। एक बार आप इधर से प्रैक्टिस करिए इसे। वेद त्रयी कौन कौन से हैं, कुभा, क्रुमु, गोमती, गोमल, सुबालू, ये कहाँ पे आप लोगों को मिलेंगे। स्रोत और प्रार्थनाएं किस आ, उसका हिस्सा हैं, मीन्स किस आ, वेद का हिस्सा है। कर्मकांड, संगीत, तंत्र मंत्र, अंतर रंजी खेड़ा। अब अंतरंजी खेड़ा का क्या बनाया था मैंने, आप लोगों को याद होना चाहिए, ये है आपका अंत जंगी खेड़ा, ठीक है। तो इससे इसलिए आप लोगों को पता चलेगा कि लौह से रिलेटेड है, पीछे लिखा नहीं, दोनों साइड अंतर रंजी खेड़ा ही हो गया था, ठीक है।
सिंधु और झेलम के बीच में कौन सा आपका था? तो इससे आपको बिल्कुल ये जो डिज़ाइन है आपको, ये आपको याद हो जाना चाहिए, सांझ को चरस, ठीक है। तो क्या कौन सा था? तक्षशिला था, ठीक है। तो इस तरह से वर्ण शब्द कहाँ से निकला? संस्कार, जय संहिता, महाभारत, आर्यों के पंचजन, याद तू आई पुरु को, याद तू आई पुरु को, ठीक है, ये आपको याद हो जाएगा। पुरुष सूक्त कहाँ से लिया गया था? औषधियों से संबंधित, ठीक है, कौन सा है? तो औषधियों से संबंधित आपका आ, आ से याद आ जाएगा आप लोगों को। ईश्वर महिमा, बलिदान, वैदिक साहित्य क्रम, ठीक है, धर्म और रित क्या था, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है धर्म और रित। जो पुरोहित होते थे वो कौन से थे, देवताओं के कौन से थे? मैंने कहा था आप लोगों को कि टीवी पे आप लोगों ने देखा होगा, इस तरह से आप लोगों को जो पुरोहित थे आपके, ठीक है, देवताओं के जो मतलब गुरु माने जाते हैं वो कौन है? बृहस्पति। इस तरह से फिर आप इस साइड को आ जाइए, ये मैंने बनाया इसलिए है कि आप अपना एक सेल्फ टेस्ट करते जाइए। इस तरह से आप इसे जूम कर दीजिए, नीचे की तरफ आते आते जाइए कि अब मैं आपको इसका ठीक उल्टा पूछूंगा कि तक्षशिला कहाँ है, ठीक है ना, आपका जो ऋग्वेद है इससे रिलेटेड ये क्या है आपका, जो ये जो था ये किस किस चीज़ से आपका रिलेटेड है। सोलह क्या थे? सोलह महाजनपद थे। अगर मैं कहूँगा अट्ठारह आ जाए, अट्ठारह क्या है, सोलह क्या है, ठीक है, चार क्या है, चार वेद, ठीक है, छः क्या है, वेदांग, ठीक है। इस तरह से आप लोग चलते रहिए। महाभारत, ये मैंने क्या कहा था, ये क्या थे आपके, या तो आयपुर को, ठीक है। यहाँ से आप नीचे चलिए, बलिदान विधि, नैतिक विधान, नैतिक विधान का नाम क्या था, ठीक है, ये रित था आपका। और धर्म के दायित्व और कर्तव्य ये क्या थे आपके, ठीक है, ये धर्म, ठीक है। बृहस्पति कौन थे आपके, चौदहवीं शताब्दी में क्या मिल गया था हमें, ये आपका बोगज कोई, ठीक है। और इसमें आगे चलते हैं, पुरुष में ये किस में आपको मिलता है, शतपथ ब्राह्मण में क्या है। इस तरह से आप लोगों को हमें चलते रहना है और नीचे तक आपको ये प्रैक्टिस करनी है। लगभग दस बार प्रैक्टिस कीजिए, ख़त्म कीजिए। उसके बाद हमारे पास में जो पिछला है उसे ज़रूर कीजिए। जैसे हमने अभी हड़प्पा सभ्यता किया है, तो अब आप लोगों ने उसे पढ़ दिया होगा, पाँच मिनट में उसका रिवीजन हो जाएगा, पाँच मिनट में अब इसका रिवीजन हो जाएगा। इस तरह से हमें आगे चलते रहना है, क्योंकि रिवीजन ही आपकी पावर है। रिवीजन से नॉलेज आपका रिटेंशन होगा, जो रिटेंशन होगा उसी से आप लोग गेन कर पाएंगे। तो आप लोगों को मैं दो बुक भी अभी दूंगा पीडीएफ, बाद में जब हम ये सारी चीज़ें कर लेंगे उसके बाद हम रैपिड रीडिंग करके अपना जो जितना नॉलेज है उसे स्ट्रॉन्ग करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय, टेक केयर, पढ़ते रहिए।